हेलो दोस्तों, शुरू करते हैं फिर से एक नया प्रैक्टिस सेट जो पेट के रिलेटेड है दोस्तों। लगभग 30 यहाँ पर gk gs के क्वेश्चंस लगाएंगे जो सेक्शंस वाइज हैं। तो शुरू के जो पांच सेक्शन है पांच पांच नंबर्स के, उसमें से 30 क्वेश्चंस का मैं ये प्रैक्टिस सेट करने वाला हूँ। अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा। शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है यहाँ पर उन्नीस सौ सैंतालीस में लॉर्ड माउंटेन द्वारा घोषित भारत और पाकिस्तान के लिए सीमा आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो जो सीमा आयोग के अध्यक्ष थे वो बताना है आपको, तो वो थे सिरिल रेडक्लिफ। इसीलिए जो भारत और पाकिस्तान के बीच में जो रेखा खींची गई है उस रेखा का नाम भी रेड क्लिफ है। कभी-कभी क्वेश्चन आ जाता है कि रेड क्लिफ का क्या है, तो भारत और पाकिस्तान के बंटवारे पे जो खींची गई रेखा है वो आपकी रेड क्लिफ रेखा है, क्योंकि वो रेड क्लिफ ने खींची थी। नेक्स्ट है आपका अठारह सौ इक्यासी में केसरी अखबार की स्थापना किसने की थी? तो केसरी अखबार की जो स्थापना की थी वो की थी बाल गंगाधर तिलक ने। किसने? बाल गंगाधर तिलक ने। तो केसरी तिलक, इसको किस तरीके से कोरिलेट कर सकते हो? गंगाधर जी ने केसरी तिलक लगा करके अखबार की स्थापना की। केसरी अखबार किसने लगाया था? बाल गंगाधर तिलक ने। नेक्स्ट है यहाँ पर महात्मा गांधी ने भारत में की स्थापना की सिफारिश की जहां लोग सरल जीवन एवं उच्च सोच के आदर्श का अनुसरण कर सकें। तो किसके लिए की थी ये बताना है आपको। तो आदर्श गांव की स्थापना की थी। किसकी? आदर्श गांव की। महात्मा गांधी ने भारत में आदर्श गांव की स्थापना की सिफारिश की जहां लोग सरल जीवन एवं उच्च सोच के आदर्श का अनुसरण कर सकें। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर चौथा, निम्नलिखित में से किस वेद को गीता की पुस्तक, मंत्रों का वेद या गीत का योग भी कहते हैं? किस वेद को इतने सारे नामों से जानते हैं ये बताना है। तो यह है दोस्तों सामवेद को। सामवेद को मतलब सारे वेद, सारी गीता, सारी पुस्तक उसी के अंदर हैं, इस तरीके से याद कर सकते हो। सामवेद को गीत की पुस्तक, मंत्रों का वेद, ठीक है, या गीत का योग भी कहते हैं सामवेद को। क्वेश्चन नंबर पाँच है, पार्श्वनाथ जो एक क्षत्रिय और बनारस के राजा अश्वसेन का पुत्र था, वह कौन सा जैन तीर्थंकर था ये बताना है। पार्श्वनाथ कौन सा तीर्थंकर था ये बताना है। तो दोस्तों ये तेईसवां तीर्थंकर थे। कौन से? तेईसवें तीर्थंकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक के शासनकाल की सबसे महत्वपूर्ण घटना कलिंग आधुनिक युग में किस पर विजय पाई थी ये बताना है आपको। तो यहाँ पर है उड़ीसा, जो उड़ीसा पर विजय की थी, जो उनके जीवन का महत्वपूर्ण परिवर्तन सिद्ध हुआ। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से संगीतकारों में वह कौन है? तो कौन है ये बताना है। देखिएगा क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, जो बारह सौ तिरपन से तेरह सौ पच्चीस ईस्वी तक जीवित थे और जिन्हें पारंपरिक तबला और सितार के आविष्कारक के रूप में जाना जाता है। तबला और सितार के आविष्कारक के रूप में किसको जाना जाता है? तो ये जाना जाता है अमीर खुसरो को। किसको जाना जाता है? अमीर खुसरो को। नेक्स्ट है यहाँ पर, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सुमेलित नहीं है? तो करो या मरो लाला लाजपत राय ने नारा दिया था? नहीं, ये लाला लाजपत राय का नारा नहीं था करो या मरो। कमेंट्स में बताएंगे ये किसका नारा था आप लोग। इकबाल जिंदाबाद भगत सिंह ने ही दिया था, सही है। नेक्स्ट है, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, ये बाल गंगाधर तिलक ने ही दिया था, ठीक है। <clears throat> तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, ये सुभाष चंद्र बोस का ही था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन, तख्त ए अकबरी नामक मंच जहां पर अकबर का सम्राट के रूप में राज्याभिषेक किया गया था, तख्त ए अकबरी नामक मंच। तो किसको जाना जाता है? तख्त ए अकबरी के पंजाब को। किसको जाना जाता है? पंजाब को। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टेन, निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पा स्थल शिल्प कलाओं के उत्पादन से संबंधित नहीं है? तो कौन सा नहीं है ये बताना, तो मांडा नहीं है यहाँ पर शिल्पकारों से हड़प्पा स्थल के। नेक्स्ट है, भारत के चार हिल स्टेशन नीचे दिए गए हैं, कौन से? अब इसका कूट देखना है आपको, मन्नार, कुर्ज, माउंट आबू और डलहौजी। निम्नलिखित में से कौन सा दक्षिण से उत्तर की ओर उनके स्थानों के सही क्रम को प्रचलित करता है? तो कौन सा करता है? पी क्यू आर एस। सबसे पहले यही मन्नार, फिर कुर्ग, फिर माउंट आबू, फिर डलहौजी। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर बारह, तीस क्वेश्चन की पूरी सीरीज होने वाली है, सीरीज अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा। उत्तर और दक्षिण भारत को कौन सी पर्वत श्रृंखला पृथक करती है? उत्तर और दक्षिण को कौन सी पर्वतमाला पृथक करती है? तो कौन सी पर्वतमाला पृथक करती है दोस्तों? विंध्या पर्वत, विंध्या पर्वत श्रृंखला पृथक करती है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा युग्म पहाड़ी दर्रों के संदर्भ में सही है? पहाड़ी के संदर्भ में बिल्कुल सही है ये बताना है। तो इसका जो आंसर होगा वो आपको चूज करना है। तो इसका जो सही आंसर है दोस्तों वो है आपका लिपुलेख उत्तराखंड, लिपुलेख उत्तराखंड। क्वेश्चन नंबर चौदह है, हिमालय की निम्नलिखित चोटियों का उनकी ऊंचाइयों के साथ सही सही मिलान कीजिए। हिमालय की निम्नलिखित चोटियों का उनकी ऊंचाइयों के साथ सही मिलान करना है। तो इसका जो सही मिलान होगा वो क्या होगा? माउंट एवरेस्ट अठासी सौ अड़तालीस किलोमीटर ऊंचा है, धोलावीरा, धोलावीरा इक्यासी सौ सड़सठ, कामेट, कामेट जो है दोस्तों आपका सतहत्तर सौ छप्पन, अन्नपूर्णा है आपका आठ हज़ार इक्यानवे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कम से कम कितने वर्ष की अवधि के दौरान किसी स्थान के मौसम की अवस्थाओं तथा विविधताओं की औसत परिस्थितियां वहां की जलवायु कहलाती हैं? तो कितने वर्षों में कहलाती हैं ये बताना है। तो कितने वर्षों में कहलाती हैं दोस्तों? तीस वर्षों में। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने सबसे पहले यह तर्क दिया कि उच्च घाटों की स्थिति में लोग धन की अधिक बचत करते हैं? ठीक है, उच्च घाटे की स्थिति में लोग धन की अधिक बचत करते हैं, तो ये किसने कहा था? तो ये कहा था दोस्तों डेविड रिकॉर्ड ने, रिकॉर्डो ने, डेविड रिकॉर्डो ने कहा था ये। नेक्स्ट है, गिन्नी गुणांक का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? गिन्नी गुणांक उसका प्रयोग किसके लिए किया जाता है? आय समानता को मापने के लिए, आय असमानता को मापने के लिए किया जाता है। क्वेश्चन नंबर अठारह है, भारत में हरित क्रांति के जनक नॉर्मन बोरलॉग किस देश के, किस देश से हैं? तो वो किस देश से हैं ये बताना है। तो वो किस देश से थे? संयुक्त राज्य अमेरिका से थे, जिन्होंने भारत में हरित क्रांति लाई थी। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर उन्नीस, कौन सा है क्वेश्चन नंबर उन्नीस? क्वेश्चन नंबर है आपका क्वेश्चन नंबर उन्नीस क्या है? भारत में स्टॉक मार्केट के विनियमन के लिए कौन सी केंद्र एजेंसी जिम्मेदार है?
स्टॉक मार्केट के लिए। किसके लिए? स्टॉक मार्केट के लिए है सेबी। कौन सी है? सेबी जिम्मेदार है। जीएसटी परिषद में कितने सदस्य हैं? जीएसटी परिषद में कितने सदस्य हैं? तो तैंतीस सदस्य हैं यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? तो कौन सा सही सुमेलित नहीं है दोस्तों? वो है आपका संघ लोक सेवा आयोग अनुच्छेद 318। ये अनुच्छेद 318 में नहीं है, कौन से अनुच्छेद में है ये आपको बताना है कमेंट सेक्शंस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरकारियां आयोग की संस्तुतियां निम्नलिखित में किससे संबंधित हैं? तो यह किससे संबंधित हैं यह बताना है। केंद्र राज्य संघर्ष, किससे? केंद्र राज्य संबंध से संबंधित हैं। तैंतीस नंबर का क्वेश्चन है यहाँ पर, भारतीय संविधान, तेईस नंबर का, भारतीय संविधान के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा मूल कर्तव्य नहीं है? तो मूल कर्तव्य बताना है कि कौन सा <clears throat> नहीं है दोस्तों। तो यहाँ पर देखिए, लोक चुनाव में मतदान करना, तो ये तो मूल कर्तव्य नहीं आता है, ये तो ऐसा नहीं है कि मूल कर्तव्य में आता है आपका। नेक्स्ट है, एक उच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपना त्यागपत्र किसको या किससे संबोधित करता है या किसको त्यागपत्र देता है, यहाँ से ये मतलब निकलता है। तो भारत के राष्ट्रपति को देता है उच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपना त्यागपत्र। पच्चीस नंबर का क्वेश्चन है, <clears throat> तेईसवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम द्वारा भारतीय संविधान में कौन सा भाग जोड़ा गया? तेईसवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम के द्वारा तो कौन सा भाग जोड़ा गया था? भाग नौवां जोड़ा गया था आपका, नौवां भाग। नेक्स्ट है, मनुष्य के लिए ध्वनि की श्रव्य सीमा कितनी होती है? तो मनुष्य जो उसको सुन सके आसानी से, उसकी सीमा कितनी होती है? देखिएगा, उसकी सीमा जो होती है वो होती है सिंपल, मनुष्य जो आसानी से सुन सकता है तो वो सुन सकता है बीस हर्ट्ज से बीस हज़ार हर्ट्ज तक, बीस हर्ट्ज से बीस हज़ार हर्ट्ज तक आराम से सुन सकता है। ध्वनि की गति सबसे तेज होती है किसमें? लोहे, जल, वायु, निर्वात, यानी कि लोहे में सबसे तेज होती है। किसमें होती है दोस्तों? लोहे में सबसे तेज होती है। <clears throat> निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प लेड का चिन्ह है? लेड, लेड को किससे प्रदर्शित करते हैं, इसका मीनिंग ये है, तो पीवी से प्रदर्शित करते हैं लेड को। एस सल्फर होता है, सी you copper होता है, सी कार्बन होता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, निम्नलिखित में से किसका उपयोग फलों को पकाने के लिए किया जाता है? तो किसका उपयोग किया जाता है फलों को पकाने के लिए? एथिलीन का प्रयोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कवकों का अध्ययन कहलाता है। अगर हम कवक का अध्ययन करते हैं तो वो क्या कहलाता है? माइक्रोलॉजी कहलाता है। क्या कहलाता है वो दोस्तों? माइक्रोलॉजी कहलाता है। तो यहाँ पर हमने तीस बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस का रिवीजन किया। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा।